कैसे हैं आप सब वेलकम बाक टो यूर वेरी ओन चानल एकमें करनेक्शन आइम शूटिंग आलमोस्ट लाइक एक मन्त के बाद शूट कर रही हूं बहुत सारे को पता था कि मेरी तवर्य ठीक नहीं है नाओ एम बेटर नाओ आप बाक टो बाक वीडियो आएंगे इस वीडियो में मैंने बेसिकली फोकस किया है सामने जो आने वाले राखी हैं अपकमिंग फेस्टिबल्स है उन सारे चीजों को ध्यान में रखते वे मैंने तीन कलर पे बेसिकली फोकस किया है अगर मैं किसी वीडियो में कम्प्लीट सेट दिखा रही हूँ तो कम्प्लीट सेट वाला ही वो वीडियो होगा ठीक है उसमें मैं फिर कुर्ती और मैक्सी ड्रेस इंक्लूड नहीं करूंगी और मैंने बहुत सारे प्लेलिस्ट आप लोगों के लिए क्रिएट किये हैं उस कर लेना अब सबसे पहले मैं आपको इस ड्रेस के साथ शुरू करती हूँ रेयोन इसकी फेब्रिक है मजेंटा शेड है आप देख सकते हो ब्यूटिफुल है मिड लेंद का आपको इसमें जो है आपको अनारकली कुर्ता मिलेगा इसका जब मैंने अपने एक जूसरे लेंद नहीं है मिड लेंद आप इसकी लेंद देख सकते हो विद देख सकते हो इस पे पूरे में आप क्लोजली देखो गोटा पटी का वर्क कियावा है ब्यूटिफुल सा फेब्रिक है सी थू नहीं है नेक लाइन के पास अगर मैं आपको दिखाओ राउन नेक के साथ-स आपको इसके साथ प्लाजो पांट रिसीव हो जाएगा वेस के पास इलास्टिक है और यह स्टोल लुक में दुपक्ता है आप पहले ही देख लो मैं आपको दिखा देती हूं कि यह स्टोल लुक का दुपक्ता है पाई मतलब अगर आप विद को लेकर कंफ्यूज हो रहे ह इसके विद इतनी ही आएगी यह स्टोल लुक का ही दुपक्ता मिलेगा वन मोश शेड इन दिस साहा वन इस दिस मजेंटा शेड शेड अगर आपकी शादी होने वाली है या आप किसी के शादी को अटेंड करने वाले हो यू कैन ग्राप दिस पीस विदाउट गिविंग अ सेकेंड थोट यह इतना ब्यूटिफुल है फ्रांट और बाक बोथ इसमें गोटा पट्टी का आपको वर्क में जाएगा इसमें ग्रीन गोटा पट्टी की डिटेलिंग है अगर मैं आपको इसका भी लेक लाइन दिखाओ फॉल्स मिरर के साथ साथ यह देखिए फॉल्स म मिलेगा और यह आपको प्रिंटेड बॉटम मिल जाएगे वेस्ट में इलास्टिक है मूविंग ओन तो आर नेक्स पीस इस वेरी ब्यूटिफुल सा ब्लू शेड इस शेड का मतलब इस पर्टिकुलर पीस का मैंने ग्रीन शेड दिखाए था ब्राइट ग्रीन शेड और य सी थ्रू नहीं है प्रिंटेड है और सामने में यह गोटा पटी का वर्क है और यह जो नेक के पास आप देख रहे हो ना दिस इस अ कम्प्लीट इंबोईडरी ठीक है यह पूरा का पूरा जो है वह इंबोईडरी थ्रेड इंबोईडरी का वर्क है ब्यूटिफुल है प्लाजो पैंट मिलेगा जिसके प्लाजो पैंट में भी यह वित में ग्लेटर स्पार्कल का वर्क किया हुआ है ब्यूटिफुल है और इसके साथ आपको यह शिफोन का दुपत्ता मिल जाएगा शिफोन दुपत्ते में मैंने काफी वराइटी इस दिखाई है और यह ग्र ब्यूटिफुल साहे और ऑगेन इस सा फ्रॉक अमेजिक साहे पूरी की पूरी अगर मैं आपको फ्रॉक का आपको यह दिखाऊंगे देखें पूरे पे यह ग्लेटर स्पार्कल का वर्क किया है गोटा पत्ति की लाइनिंग दिवी है प्रिंटेड है और अगर मैं आपको आपको इस प्रॉक का दिखाऊ तो आप देख सकते हो कि कितना ब्यूटिफुल इसमें भी फॉल्स मिडर का और सिल्वर हैंड जरी का वर्क किया वा है इसका भी जो ट्राउजर है वह आपको सेम टून टून मिलेगा और ट्राउजर में भी आपको इसके वर्क वही गिलिटा स का मिल जाएगा और इसमें आपको यह शिफोन का दूपत्ता मिल जाएगा जिसके एक पानल पे दोनों साइट के पानल पे यह गोटा पत्ती की लाइनिंग और डिफाइनिंग कीवी है सिंगल शेट नो शेट अवेलिबल नेक्स शेट आपको दिखाती हूं इस बेरी ब्यूटफुल का फिबरिक है यह देखें गोटा पत्ती की लाइनिंग गई वी है रहाऊन का फैबरिक है प्रेंट किया अवा है नेक्लाइन अगर मैं आपको देखा हूं तो यह गोल्डन जो वर्क की अवाय नहीं इसमें लेस वर्क के साथ ब्यूटफुल एड अमेजिं दुपट्टे के लिए भी बहुत सारे लोगों ने कहा था मैं सब की ही नीड को पूरा का पूरा ट्राइ करती हूं कि उन सारे चीज को फुल्फिल कर सकूं और चारू तरफ दुपट्टे में यह आपको लेस जो है ब्यूटिफुल सा मिल जाएगा आप चाहो तो वह भी हमसे पूचेस कर सकते हों नेक्स पीस इस बेरी ब्लूटिफुल अगें मजेंटा शेट और रेड शेट का मिश्रन है ठीक है इस अगें अफ रॉक कमर के पास इसमें चिमनट आ जाएगी आप इसको देखो पहले मैं आपको इसकी डीटेलिंग देखाती फेबरिक आपको इसकी रेओन आ जाएगी सी थू नहीं है मैं आपको दिखा रही हूं सलाइट में शूट कर रही हूं तो आप देख सकते हो कि जड़ा भी सी थू नहीं है उसके बाद अगर मैं इसके नीचे देखाओं तो नीचे पैनल पे आप देख सकते हो कि इसमें गो दिखाती हूँ फॉल्स मिरर के साथ साथ आप देख सकते हो कि यह थ्रेड जड़ी का वर्क किया वा है इसलिए मैं इतना क्लोजली आपको इसका पूरा का पूरा फ्रंट पार्नल का वर्क दिखा रही हूँ बंदेज स्टैन में आपको इसका बॉटम रिसीव हो जाएगा वे और मस्टड यलो के शेड पे आपको यह ब्यूटिफुल सा डूल शेड का दुपत्ता मिल जाएगा दुपत्ते के चारो तरफ यह गोटा का जो है वर्क आपको मिल जाएगा हाइली रिकमेंड़ेट पीस है और जितरे के जितने पीस मैं आपको दिखा रही हूँ टोटली इट है गाइस आप लोगों को बेस्ट पॉसिबल डिजाइन प्रोवाइट कर सको नेक्स पीस दिखाती हूँ सबके सब लेटेस्ट अराइवल है गाइस नेक्स पीस इस अगेन वेरी प्यूटिफुल और गॉजिस अनारकली ड्रेस इसका अगर मैं अब आपको पहले आपक नीचे का पानल दिखाती हूँ पूरा का पूरा कुरूश्या का लेस है कुरूश्या के लेस के साथ साथ इसमें सिल्वर गोता पटी का वोग किया वह है बंदेज स्टाइल में पूरे में प्रिंट है ठीक है ड्रेस जो है यह आपको रियॉन फैब्रिक आएगा आप देख सकते हो सी थू नहीं है इसली आप इसको पहन सकते हो फ्रंट आंड बाक बोथ इस पर वोग है फ्रंट पानल अगर आपको दिखाऊं तो नेक जो है वह आपको राउंड मिल जाएगा और उसमें भी यह कुश्या का वोग किया वा स्लीव में भी आपको यह कुश्या का वर् आप इसको आप इसको आइस क्लोज करके ले सकते हो ठीक है ब्यूटिफल लग रहा है बहुत ही ब्यूटिफुल यह देखे यह स्ट्रेस का विट आएगा और चारो तरफ यही कुश्या का ले संगोटा पट्टी का वर्क किया हुआ है हाईली रिकमेंड़ पीस है आप को ही फोकस किया है रेड सारी पिंक ब्ल्यू और यलो शेट को जो भी आप पीस लेते हो दोनों के दोनों कलर गजब के हैं सामने वाले कोई भी अपकमिंग वोकेशन में आप इन सारे पीसेस को पहन सकते हो क्वालिटी सबकी एवन आएगी उसकी ग्यारंटी मैं आपको दे करने के लिए और करने के लिए नेक्स पीस अब आपको दिखाती हो फैब्रिक इस कॉटन और इंज यलो शेट आप इसको बोल सकते हो ठीक है पूरा का पूरा कॉटन का फ्रॉक है गोटा पटी का वोक कियावा है यह देखिए फ्रंट और बाक बोट पानल पे आपको यह प स्लीव में भी आपको यह गोटा पटी का वोक कियावा मिल जाएगा और इसका जो दुपट्टा है वो फुल लेंद का कॉटन का दुपट्टा है सिंगल कलर है आई डोल हाफ नी कलर अगर मैं इसमें कोई कलर इंट्रोड इंट्रड्यूस करूंगी तो डेफिनेटल आप ल में क्विक्ली इन नंबर गिवन बिलो डिस्रिप्शन बॉक्स को रीडाउट कर लीजेगा हमारे से परचेस करने के सारे टर्म्स और कंडिशन्स को जानने के लिए अब यह जो है यह स्ट्रेट पानल पे है ठीक है स्ट्रेट पानल पे आप लोग पसंद करते हो जैपूरी प्रेंट स्टाइल में है कपड़े की क्वालिटी भाई ए वन है बहुत ही बढ़िया है लाइट कॉटन जिसको कहते हैं इस इस आप 60 by 60 क्यामिक कॉटन साइड में यह डोरी दीवी है बानने के लिए और अगर अब मैं आपको इसका नेक दिखाओ ब्यूटिफुली क्राफ नया लेकर आती जाओं एकदम ही रिफ्रेशिंग स्ट्रेट पाटर्न पे यलो और ब्लू के पाटर्न पे आपको इसका पैंट मिल जाएगा कॉटन की फेब्रिक है और फुल परने का टॉप टु बॉटम आप देख सकते हो फुल विथ फुल लंग फुल प्रेथ का आपको इसका ये जो है डुपट्टा मिल जाएगा वन मूश शेड इन दिसा है फ़न इस यलो शेड अनदर इस वेरी सूधिंग वेरी आई कैचेंग ब्लू शेड दो शेड है डोनों में से जो भी आपको पसंद आ रहा है टेक स्क्रीन शॉर्ट आन वाट्साप में क्विक्ली आप धांग के पहनों समण में कहीं भी जा रहे हो ओफिस जा रहे हो कोई छोटे मुटे पाटे फंक्शन में जा रहे हो मौल में जा रहे हो कोचिंग क्लासे कडाते हो घर में ऑनलाइन क्लासे ले रहे हो वाट्सो एवर वेर दिस आपको हर हाल में कॉंप्लिमेंट मिलना ही मिलना है you will love it one of my favorite from the series last pieces अब इस वीडियो के दिखा रही हूं यह इतना ज्यादा popular हुआ this is the fourth batch जिसको मैं restock कर रही हूं तपलम कुरता है मैं इसकी detailing दिखा देती हूं नेक के पास अगर आप देखो तो पूरे में इसमें जो है आपको इस दो शेट को जो मैं आपको दिखा रही हूं इसको मैं restock करके बनवा रही हूं I don't know मैं आगे इसको बनवा पाऊंगी या नहीं बनवा पाऊंगी लास्ट पीस ऑफ दिस वीडियो इस दिस वेड़ी ब्यूटिफुल सेम टप्लम टॉप यह हाइली रिकमेंड़ है cotton का है आँख बंद करके आप इन सारे पीसेस को लोग कोई भी पार्टी फंक्शन को हसते खिलते अटेंड कर सकते हो पूरे पे यह गोल्डन गोटा पट्टी का हो और किया वा है प्रिंटेड है इसमें भी जो है आपको यह प्रिंटेड शरारा आएगा cotton is so much in trend trust me cotton का trend जबरदस तरीके से वापस आया वा है एक शरारे की आप पित देखो कितनी जादा है पूरा उपर से लेकर नीचे तक प्रिंटेड और यह पूरा beautifully cotton का ही प्रिंटेड आपको दुपत मिलेगा side में tassels के साथ so आज की video के लिए इतना ही wait किजिए हमारी next video के लिए ऐसे ही साथ लगे रहिए बने रहिए support करते रहिए मिलते हैं जल्दी अपने next video के साथ and I hope आप लोगों को video अच्छी लगी हो अच्छी लगी हो definitely comment down करके बताईएगा कि कैसा लगा और next video में औ लगे हैं जाे भुड़ा खड़ाईगा कैसा निए दे बताईगा